अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge 4 care.
तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Brahmi Churna के बारे में। अब इस Brahmi Churna के क्या फ़ायदे हैं, कैसे लेना है, क्या साइड इफेक्ट है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए, ये जो Brahmi Churna है ना, इसको बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, जैसे कि Dabur, Baidyanath, Patanjali, sri sri, तो कई सारी कंपनियों का ये आता है। तो आप चाहें तो किसी भी अच्छी कंपनी का ले सकते हो। अब भाई इसको ख़रीदना कहाँ से है, तो इसको कोई भी लोकल आप आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हो, या फिर आप ऑनलाइन भी खरीद सकते हो इसको डिस्काउंट के साथ। तो ऑनलाइन खरीदना है तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से क्लिक करके आप इसको घर बैठे बैठे वो भी डिस्काउंट के साथ मंगा सकते हो। अब देखिए, ये जो Brahmi Churna है ना, एक वेजिटेरियन मेडिसिन है और इसमें कोई भी ऐसा हार्मफुल केमिकल यूज़ नहीं होता है जिससे कि आपको कोई नुकसान पहुंचे, मतलब सभी लोग इसको ले सकते हैं। अब हम बात करें इसके इंग्रेडिएंट के बारे में या इसमें क्या-क्या है, तो देखिए नाम से ही समझ में आ रहा है ब्रह्मी, तो इसमें ब्रह्मी है। अब इसके फ़ायदे के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए, मेनली ये जो है Brahmi Churna बनाया गया है आपके ब्रेन के फंक्शन को इम्प्रूव करने के लिए, आपकी memory को बढ़ाने के लिए, आपकी याददाश्त को या फिर आपकी जो memory है उसको तेज करने के लिए। अगर आप देखिए कोई भी काम करते हैं तो उधर कंसंट्रेशन नहीं कर पाते हैं, तो उसमें भी फ़ायदा करता है। या बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, छोटी बड़ी चीज़ें जो कि आप जल्दी जल्दी भूल जाते हैं, भूलने की बीमारी है, तो उसमें Brahmi Churna फ़ायदा करता है, क्योंकि ये ब्रेन के फंक्शन को इम्प्रूव करता है, आपके दिमाग को तेज़ करता है। इसके अलावा आप ज़्यादा stress लेते हैं, डिप्रेशन में हैं, बहुत ज़्यादा चिंता करते हैं, कोई चीज़ सोचते हैं, किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा फिक्र है, तो उसमें भी फ़ायदा करती है, आपको stress से बाहर निकालने में फ़ायदा करती है। इसके अलावा आपके नर्वस सिस्टम को बेहतर करती है। और देखिए इसकी जो प्रॉपर्टीज़ होती है एंटीऑक्सीडेंट, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, मतलब फ्री रेडिकल डैमेज से भी बचाती है और आपके immunity सिस्टम को भी बूस्ट करती है। और इसकी जो है anti-inflammatory प्रॉपर्टीज़ भी होती है, मतलब अगर आपको कोई सूजन वगैरह है और सूजन के साथ कोई हल्का दर्द भी है तो उसमें भी फ़ायदा करती है मेडिसिन। इसके अलावा अगर आपको गाउट है जिसमें कि यूरिक एसिड बढ़ जाता है, आपके जोड़ों में परेशानी होती है, तो उसमें भी ये Brahmi Churna फ़ायदा करता है। अब गाउट में क्या होता है कि सूजन के साथ दर्द भी होता है, तो इसमें भी फ़ायदा ये Brahmi Churna करता है। अब इसके अलावा अस्थमा है, सांस लेने में तकलीफ होती है, तो उसमें भी ये फ़ायदा करता है। इसके अलावा हिस्टेरिया की एक बीमारी होती है जिसमें कि कई बार ऐसा होता है बहुत ज़्यादा इमोशनल कोई हो जाता है, बहुत ज़्यादा गुस्से में एकदम से आ जाता है, ख़ास तौर से लेडीज़ में इस प्रकार से प्रॉब्लम होती है, तो उसमें भी ये Brahmi Churna फ़ायदा करता है। तो इधर इसका मेन काम क्या है, आपके ब्रेन के लिए, आपके ब्रेन के फंक्शन को, आपके दिमाग को तेज़ करता है, आपके दिमाग को सही रखता है ये Brahmi Churna. तो ये इसका मेन फ़ायदा है।
अब इधर हम डोज के बारे में बात कर लेते हैं तो देखिए जिस भी कंपनी का आप लोग हैं ना तो सभी के डोज थोड़े बहुत ऊपर नीचे होते हैं। आप चाहें तो पीछे देख लीजिएगा, उसमें लिखा भी होता है, या फिर आप अधिक जानकारी के लिए जो है आप डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। लेकिन एक जनरल डोज के बारे में बता देता हूँ, आधे से एक चम्मच आप ले सकते हैं इसको एक दिन में एक से दो बार, मैक्सिमम दो बार लेना है, लेकिन आप इसको केवल एक बार लीजिए। अगर एक बार से फ़ायदा नहीं मिलता है या प्रॉब्लम ज़्यादा है तो उस कंडीशन में हम इसको एक दिन में दो बार तक भी ले सकते हैं। और सिंपल आप इसको पानी के साथ ले सकते हो। अब मेल फीमेल कोई भी इसको ले सकते हैं, लेकिन छोटे बच्चों के लिए नहीं है, बड़े बच्चे ले सकते हैं एक दिन में एक बार आधी चम्मच। और प्रेगनेंसी में लेना है लेडीज़ों को तो डॉक्टर की सलाह से ही लेना है। अब इसको कब तक लेना होता है तो देखिए, तो डिपेंड करेगा आपको कितनी प्रॉब्लम है, कितनी समस्या है, तो आप इसको एक से तीन महीने तक लेकर देख सकते हो बेस्ट रिजल्ट के लिए। और इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात कर लें तो साइड इफ़ेक्ट देखिए इसका कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ हेल्थ में इसको लगता है इसको लेने के बाद तो आप इसको लेना बंद कर सकते हैं या फिर डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। आप कोई दूसरी मेडिसिन पहले से चल रही है तो उसके साथ ले सकते हैं या नहीं तो बिल्कुल ले सकते हो, चाहे वो एलोपैथिक हो, होम्योपैथिक हो या आयुर्वेदिक हो, कोई भी मेडिसिन आपको बंद करने की ज़रूरत नहीं है। अब भाई फ़ायदा कब तक देखने को मिल जाएगा अगर आप ये Brahmi Churna लेते हो तो? तो देखिए ये भी डिपेंड करता है आपकी प्रॉब्लम पर, आपकी बीमारी पर। तो इधर मैं बोलना चाहूँगा कम से कम आप इसको एक महीना कंटिन्यूसली लीजिए। एक महीना जब आप लोगे ना तो आपको ज़रूर इसका कुछ ना कुछ फ़ायदा दिखने लगेगा। लेकिन अब इधर मैं कुछ एडवाइस भी दूंगा जो कि आपको फॉलो करना है, जैसे कि अल्कोहल, स्मोकिंग, गुटखा, पान मसाला, तम्बाकू, junk food, fast food, oily, मीठा, बाहर का खाना पीना, ये सब बंद करना है। ये सब हेल्थ के लिए बेकार होता है। आपको हेल्दी डाइट लेना है, एक हेल्दी लाइफ स्टाइल रखना है, ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है। एक दिन में कम से कम सात से आठ घंटे की नींद लेना ज़रूरी है। अब इसके अलावा आपको एक्सरसाइज करना है। अब एक्सरसाइज के लिए टाइम नहीं मिलता है तो वॉकिंग, साइकिलिंग, योगा, ये सब भी आप कर सकते हो। तो ये मेरी आप एडवाइस फॉलो करिए और साथ में इसको लेते जाइए Brahmi Churna को, तो आपको अच्छा और जल्दी रिजल्ट मिलेगा। तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप बने रहिए, देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 care.